मैं प्रियरंजन और आप देख रहे हैं Market Scientist. आज की इस एपिसोड में मेनली हम डिस्कस करेंगे अडानी रिलेटेड स्टॉक के लेवल्स के बारे में और इसके रिजल्ट के बारे में। बहुत सारे लोगों का क्वेरी ADANI GREEN को लेकर के काफी आ रहा है, adanipower को लेकर के काफी आ रहा है, तो इस समय समझेंगे कि ट्रेड के पीछे के क्या साइकोलॉजी है और साथ में ही न्यूज को भी समझेंगे। हमने देखा कि ADANI ENTERPRISES, AMBUJA और पोर्ट को हमने हाईली रिकमेंड करा था, हाईली सजेस्ट करा था और इस समय ये तीनों देखेंगे कंपैरेटिवली इस चारों के बेहतर ट्रेड होते हुए दिखा है। आज हमने देखा adanipower और adani wilmar के रिजल्ट आए, ADANI GREEN के भी बेहतर रिजल्ट आते दिखे हैं। अडानी विलमार से इस डिस्कशन को आगे ले जाएंगे। हमने देखा कि इस स्टॉक में आ, जो हायर लेवल बना था वो देखेंगे कि नियर अराउंड 900 के आसपास तक के लेवल्स को इसने टच करा और उसके बाद कंटिन्यूअस इस स्टॉक के 1200 के लेवल आ रहे थे। ये लेवल हाईएस्ट लेवल था। यहां से ब्रेकडाउन, बी शेप रिकवरी, फिर ब्रेकडाउन और ये जो सपोर्ट रहा था 550 का। इसके बाद स्टॉक देखेंगे हायर लो हायर हाई के ट्रेंड को फॉलो किया और अगेन सेम रिजेक्शन दिखा और उसके बाद जब स्टॉक कंसोलिडेट होकर के 620 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा था तो हमने कहा कि ये जोन जो पहले सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस बना और ठीक वैसे ही दिखा और उसके बाद हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और स्टॉक गिरावट होकर के 350-80 के सपोर्ट दिखे हैं। रिजल्ट जिस प्रकार से अडानी विलमार के देखे काफी बेहतर रिजल्ट आया है, तो इस प्रकार बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। 490, 520 तक के लेवल में अडानी विलमार में नेक्स्ट 7 टू 15 डेज में दिख रहा है और अगर इसमें सेलिंग आएगी भी तो 550 के आसपास के जोन पे ही दिखेगा। यहां से एक वी शेप रिकवरी आपको अडानी विलमार में दिख सकता है। इसके बाद का जो दूसरा स्टॉक हम डिस्कस करेंगे और चूंकि देखेंगे एफएमसीजी में काफी एक्सपेंड करते दिख रहा है, अडानी ट्रांसमिशन। अडानी ट्रांसमिशन के प्राइस को देखेंगे तो, अ, काफी वोलेटिलिटी पास्ट में भी देखने को मिला है और इस समय एक बार इसके वीकली चार्ट को लेंगे और बहुत सारे लोग इस स्टॉक में फंसे हुए हैं और मैं हमेशा कहता हूं किसी स्टॉक के, अ, ट्रेंड न्यूज को समझना हो तो उसके चार्ट को देखें, वहां से बहुत कुछ प्रिडिक्ट किया जा सकता है। यहां जो इस स्टॉक का मेजरली सपोर्ट दिख रहा है, यहां देखेंगे इस स्टॉक में जो मेजर सपोर्ट दिख रहा है अडानी विलमार में वो नियर अराउंड 1130 और यहां देखेंगे ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये एक मेजर सपोर्ट हो सकता है। क्योंकि जब भी हम देखते हैं कि स्टॉक जहां पे कंसोलिडेट करता है, यहां से ब्रेकडाउन हुआ और इस कंसोलिडेशन के बाद ट्रेंड दिखा, ये पहले रिजेक्शन था, तो 1220 का एक मेजर सपोर्ट है और एक्सपेक्टेशन है कि अगेन ये स्टॉक 2000 तक के लेवल को अटेम्प्ट कर सकता है। लेकिन ये जो गिरावट इस स्टॉक के अंदर हमने देखा वो गिरावट न्यूज बेस्ड गिरावट था।
यहां से देखिए तो इस स्टॉक में जो डाउन ट्रेंड दिखा है वो नियर अराउंड अगर इसके हायर प्राइस से लें तो स्टॉक ऑलरेडी 70 परसेंट के आसपास के करेक्शन होते दिखे हैं। एक बार टेक्निकली चूंकि फिबोनाची रिट्रेसमेंट देखेंगे तो काफी ट्रेंड में होता है और इस रिट्रेसमेंट को थोड़ा समझेंगे। सॉरी, ये एक बार मैंने उल्टा ले लिया है, इसको उल्टा लेकर के देखेंगे तो शायद बेहतर समझ में आए। यहां देखेंगे तो स्टॉक इजीली एक एक्सपेक्टेशन लिया जा सकता है, क्योंकि 1888 1880 तक के आसपास के जो लेवल हैं वो 0.786 परसेंटेज रिट्रेसमेंट है और मेरा एक्सपेक्टेशन है कि इस लेवल को अगेन स्टॉक एक बार टच करते दिखेगी। तो जो लोग फंसे हुए भी हैं हायर प्राइस के, वो 1750 1900 के लेवल के लिए टेक्निकली वेट करेंगे और यहां से देखेंगे कि एक मेजर सपोर्ट लेते हुए दिखा है और ओवरऑल जो भी न्यूज थे वो न्यूज हटते दिख रहे हैं। अडानी पावर के स्टॉक को देखें तो अडानी पावर के स्टॉक के जो एक्सपेक्टेशन थे ब्रेकडाउन खुलने के, वो नियर अराउंड 150 से 170 के प्राइस का एक्सपेक्टेशन दिख रहा था और इस समय देखेंगे स्टॉक 181 पे ट्रेड हो रहा है। क्योंकि इसके रिजल्ट काफी बिलो द एक्सपेक्टेशन आया और ऑलरेडी स्टॉक को अगर आप टेक्निकली देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये स्टॉक अपने हायर प्राइस से नियर अराउंड 60 परसेंट ऑलरेडी करेक्ट होते दिख चुका है। तो इस खराब रिजल्ट के बाद भी मैं नहीं मानता हूं कि ज्यादा पैनिक होगा, इसी जोन में कंसोलिडेट होते हुए दिख सकता है। और अगर सेलिंग करना भी चाहते हैं तो 250 80 के लेवल के जोन का वेट करेंगे। इस पैनिक सेलिंग से आपको बचना चाहिए क्योंकि मेजरली लॉस जो है वो पैनिक सेलिंग के टाइम पर ही दिखता है। अडानी ग्रीन एक ऐसा स्टॉक है जिसको सबसे ज्यादा पूछा गया, सबसे ज्यादा क्वेरी किया गया। एक जो मेजर सपोर्ट इस स्टॉक में दिख रहा था वो 1300 का दिख रहा था, उसको भी ब्रेकडाउन करा और उसके बाद के जो सपोर्ट थे 850 के उसको ले, उसके लेवल को भी ब्रेकडाउन करा है। और जो मेजर सपोर्ट इस स्टॉक में दिख रहा है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। आप ये चीज लिख लें कि इस स्टॉक के जो लेवल्स खुलेंगे वो 680 से पहले आपको लेवल खुलते हुए दिखेंगे। यहां देखिए 680 से पहले ये जो जोन है ये लास्ट सपोर्ट जोन है और यहां ये लेवल श्योरली खुलते हुए दिखने वाले हैं। चूंकि इस स्टॉक की जो गिरावट हुई है वो देखेंगे तो काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। अपने हायर प्राइस से नियर अराउंड 75 परसेंट करेक्ट हो चुका है और हाई प्रोबेबिलिटी है कि 680 और 700 के जोन में ये ब्रेकआउट ब्रेकडाउन खुलते हुए दिखेगा। इस चीज को आप अपने डायरी में नोट कर लें और बाद में मुझे कमेंट में जरूर बताएं।
ADANI PORT के स्टॉक को ऑलरेडी हमने कहा था, ये लेवल पे एक मेजर सपोर्ट दिख रहा था। यहां देखेंगे ये जो लेवल दिख रहा है बिजनेस काफी बेहतर है और 400 430 के लेवल काफी बेहतर लेवल थे। और यहां से अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट को भी अगर एक बार देखेंगे लोअर लेवल से तो आप पाएंगे। और हमने आपसे कहा कि अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो 600 620 के लेवल को पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। यहां थोड़ा कंसोलिडेट के बाद आगे जोन आपको 800 प्लस भी दिखेगा, लेकिन 620 40 पे पार्शियली प्रॉफिट ADANI PORT में किया जा सकता है, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग पर्पज से लिए हैं या अगर आपके हायर प्राइस के भी हैं। मान लीजिए आपने यहां कहीं भी खरीदा है, इसके साथ यहां भी एवरेज किया है, तो short term trading partially profit करने का एक अवसर दिख रहा है। इसके साथ वाले जो स्टॉक हैं वो स्टॉक है ADANI ENTERPRISES। ADANI ENTERPRISES के रिट्रेसमेंट को भी आप देखें तो एक बार समझ पाएंगे कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट क्यों ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पे कभी बाद में एक ब्रीफ डिस्कशन करेंगे। और इस समय अगर इस स्टॉक को देखें तो 0.61 परसेंटेज के आसपास दिख रहा है। और अगर ये स्टॉक 2236 के ऊपर क्लोजिंग देता है, यहां थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग होगा, कंसोलिडेट हो सकता है, तो नेक्स्ट टारगेट 2600 प्लस तक के लेवल्स भी दिखेंगे। और इस प्रकार के वी शेप रिकवरी जब न्यूज के बाद गिरा और V shape recovery near around 50% से ज्यादा का अपट्रेंड स्टॉक ने ऑलरेडी पिछले कुछ दिनों में दिखा दिया। यहां देखेंगे सॉरी 100% तक के अपट्रेंड इसके लोअर लेवल से देखने को मिले हैं। अंबुजा सीमेंट के रिजल्ट भी काफी बेहतर रहे, न्यूज के कारण ये स्टॉक में काफी गिरावट दिखी। और इस समय मेरा मानना है, मैंने हमेशा से कहा है कि पैनिक सेलिंग करने से आपको बिल्कुल बचना चाहिए। यहां अगर रिट्रेसमेंट अगर देखें किसी भी स्टॉक का जब इस प्रकार से गिरावट हो तो उसके रिट्रेसमेंट को देखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहां देखेंगे एक रिजेक्शन दिखा था 422 के प्राइस पे, ये एक्सपेक्टेड रिजेक्शन था, चूंकि ये देखेंगे पहले रेजिस्टेंस था, अगेन ये रेजिस्टेंस को काम करेगा तो 420 40 आपका प्रॉफिट बुकिंग जोन होना चाहिए शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए। इसके बाद 455 के लेवल को अगर ब्रेकआउट करता है तो अगेन स्टॉक 600 प्लस तक के लेवल्स भी दिखेंगे। आई होप अडानी के सभी स्टॉक्स के लेवल्स आपके क्लियर हो चुके हैं। इसके बाद के क्वेरी को भी आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका प्रत्युत्तर आपको श्योरली दिया जाएगा। जो भी हेल्दी कमेंट करना चाहता है वो कमेंट बॉक्स में आ सकता है।